तो इस वीडियो में आज हम सीखेंगे View Tab के अंदर window group के बारे में, जिसमें कि हम सीखेंगे new window क्या होती है, arrange all क्या होता है, Freeze Panes क्या होता है, Split क्या होता है, hide क्या होता है और unhide क्या होता है। इन सभी के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि यहाँ पे ये जो फर्स्ट कमांड है new window, ये क्या होती है। तो new window जो होती है, सपोज़ करो ये हमारे पास ये शीट यहाँ पे ओपन है, तो हम चाहते हैं कि इसकी डुप्लीकेट एक कॉपी और बन जाए। तो हम क्या करेंगे, new window पे क्लिक करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे ये देखो new window पे क्लिक किया। यहाँ पे new window पे क्लिक करने के बाद तो ये देखो यहाँ पे एक डुप्लीकेट विंडो बन के आ गई। तो इसका जूम अगर हम बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से जूम इसका बढ़ा सकते हैं। सपोज करो इसका जूम हम यहाँ पे 150 ये रखेंगे। तो ये जूम हमने यहाँ पे रखा। रखने के बाद पहले वाली देखनी है तो ये देखो टास्क बार पे क्लिक करेंगे, ये फर्स्ट वाली है सब टोटल वन, ये फर्स्ट वाली है और ये डुप्लीकेट है सब टोटल टू, ये डुप्लीकेट यहाँ पे विंडो है। तो ये दो विंडो यहाँ पे हमें शो करवा रहा है। अब हम ये चाहते हैं कि ये दोनों एक साथ ओपन हो, तो हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे View Tab पे जाएंगे। View Tab पे जाने के बाद यहाँ पे सेकंड है arrange all, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे Arrange Window डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे अरेंज सबसे पहला दिया गया है टायर्ड, उसके बाद है हॉरिजॉन्टल, उसके बाद है वर्टिकल, उसके बाद है कैस्केड। तो यहाँ पे हम सभी को इनको करके देखेंगे। तो अगर हम यहाँ पे टायर्ड ये करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये दो विंडो यहाँ पे ओपन हो गई हैं। तो ये टायर्ड ऑप्शन रहने पे ऐसे हमें ये दिखाई देगा। ये देखो ये पुराने वाली है सब टोटल वन, ये पुराने वाली विंडो है, ये नई वाली विंडो है। तो ये देखो यहाँ पे दो विंडो ओपन है। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे हमने अमाउंट जो है ये चेंज करना है, तो हम ये भी चाहते हैं कि पुराना अमाउंट यहाँ पे क्या था, तो इसको दे के हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अगर हम ये फर्स्ट वाली विंडो में कुछ एडिट करते हैं तो ये सेकंड वाली विंडो में भी एडिट हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे सपोज करो अमाउंट हम चेंज करते हैं, यहाँ पे 900 है, यहाँ पे हम 700 ये करते हैं। तो यहाँ पे लिखा 700, इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ भी ये 700 आ जाएगा। इसके बाद और भी चेंज करते हैं, जैसे ये सबसे लास्ट में यहाँ पे 400 है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे करेंगे हम 300, तो यहाँ भी ये एडिट हो जाएगा। ये देखो यहाँ पे 300 ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ भी ये 300 यहाँ पे आ जाएगा सेकंड Window में। इसके बाद फिर हम अगले ऑप्शन को लेंगे। ये देखो यहाँ पे View Tab पे क्लिक करेंगे और Arrange all यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो Arrange Window डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसमें सेकंड ऑप्शन लेंगे हम हॉरिजॉन्टल, यहाँ पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये दो Window आ जाएंगी। तो ये हॉरिजॉन्टल ये Window यहाँ पे आ गई है। ये देखो ये सब टोटल वन, ये जो ओरिजिनल Window है वो यहाँ पे है, और ये देखो सब टोटल टू, तो ये हॉरिजॉन्टली यहाँ पे Window आ रही है। इसके बाद अगला ऑप्शन देखना चाहते हैं हम, फिर यहाँ पे Arrange all पे क्लिक करेंगे। Arrange all पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे Arrange Window डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसके बाद है वर्टिकल। अगर हम इन Window को वर्टिकल रखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे वर्टिकल। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये वर्टिकली हमें यहाँ पे दिखाई देगा। इसके बाद अगला ऑप्शन लेंगे हम, तो फिर हम यहाँ पे View Tab में जाके Arrange all यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये Arrange Window यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद लास्ट है यहाँ पे केस कैट, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये केस कैट स्टाइल में आ जाएगा। तो ये देखो इसके ये सब टोटल वन ये ओरिजिनल Window है, इसके पीछे ही यहाँ पे ये सेकंड Window है। ये देखो इसको मैं नीचे करता हूँ, ये देखो ये इसके पीछे सेकंड है। तो ये केस कैट में आ जाता है, ऐसे दिखाई देता है। तो इस तरह से हम इसको Arrange कर सकते हैं। इसके बाद फिर हम यहाँ पे Window को बड़ी करते हैं। ये देखो ओरिजिनल Window को बड़ी किया, बड़ी करने के बाद View Tab में इसके बाद अगली जो कमांड है वो है Freeze Pane. तो फ्रीज क्या होता है, सपोज करो ये हमारे पास डेटा है और हमारे पास बहुत सा डेटा है। अगर हम ये चाहते हैं कि जब हम इस डेटा को स्क्रॉल करें तो ये वाला, ये देखो प्रोटेक्ट ग्रुप पब्लिक ब्लॉक, ये वाला जो डेटा है ये hide ना हो, तो ये यहाँ पे फ्रीज रहे, ये जो रो है यहाँ पे फ्रीज रहे। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो सेकंड रो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे Freeze Pane यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे दिया गया है फ्रीज टॉप रो, यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो फ्रीज टॉप रो पे क्लिक करने के बाद अब क्या होगा, जब हम इसको स्क्रॉल करेंगे, ये देखो स्क्रॉल कर रहे हैं तो ऊपर वाली ये जो रो है ये देखो इसको हमने फ्रीज कर दिया है, तो यहाँ पे ये नहीं जा रही है। ये देखो इसको स्क्रॉल किया ये वापस आ रहा है, इसको स्क्रॉल किया ये जा रहा है। तो इस हिसाब से हम रो को फ्रीज कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये जो ऊपर वाली फ्रीज की हुई है अगर हम इसको हटाना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे सेकंड रो पे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जाएंगे और फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है अनफ्रीज पैन यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ से ये अनफ्रीज हो जाएगा। ये देखो ये स्क्रॉल कर रहे हैं, ये भी जा रही है फर्स्ट वाली रो। तो इस हिसाब से हम इसको अनफ्रीज भी कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो कॉलम है, ये देखो ए कॉलम जिसमें सीरियल नंबर ये लिखा हुआ है, अगर हम इसको फ्रीज करना चाहते हैं ए कॉलम को, तो इसको हम फ्रीज कर सकते हैं। इसके लिए हम यहाँ पे कॉलम पे इसको सेलेक्ट करेंगे, ये सेलेक्ट किया। इसके बाद यहाँ पे हम फ्रीज पैन पे जाएंगे और यहाँ पे लास्ट में दिए गया है फ्रीज फर्स्ट कॉलम, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो कॉलम है ये फ्रीज हो गया है। अगर हम ये डेटा आगे ले जाएंगे, जैसे ये देखो ये आगे ले जाएंगे तो ये फ्रीज है, ये यहाँ पे फ्रीज हो गया है, ये नहीं जाएगा। ये देखो इसको डेटा को पीछे ला रहे हैं, ये देखो ये फर्स्ट वाला कॉलम जो है यहाँ पे फ्रीज हो गया है। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं अनफ्रीज करना है तो वैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगर कॉलम को अनफ्रीज करना है तो फिर हम यहाँ पे Freeze Panes पे जाएंगे और यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन अनफ्रीज पैन यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये अनफ्रीज हो गया है। ये देखो जैसे ही हम यहाँ पे इसको आगे ले जाएंगे, ये देखो ये भी जा रहा है, ये यहाँ पे अनफ्रीज हो गया है। वापस लाएंगे, ये देखो वापस आ रहा है। इसके बाद अगर हम ये, ये तो हो गया फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम, इसको फ्रीज करना है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये भी चाहिए हमें फर्स्ट रो और ये सेकंड रो ये भी चाहिए, तो हम इन दोनों को फ्रीज करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे थर्ड रो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, हमें दो ऊपर वाली ये फ्रीज चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे जाएंगे अनफ्रीज पैन, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे Freeze Panes, ये फर्स्ट वाला जो है यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद क्या होगा, ये जो दो ऊपर वाली रो है ये यहाँ पे फ्रीज हो गई है। ये देखो करके देखते हैं, यहाँ पे इसको स्क्रॉल करते हैं डेटा को, ये देखो ऊपर स्क्रॉल किया तो ये ऊपर वाली दो रो यहाँ पे फ्रीज हो गई हैं। इसके बाद इसको अनफ्रीज करना है तो फिर वैसे ही करना है हमने, यहाँ पे रो थर्ड यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद Freeze Panes अनफ्रीज पैन यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो अनफ्रीज हो गई है, ये दोनों रो यहाँ पे अनफ्रीज हो गई हैं। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो सीरियल नंबर फोर ऊपर वाला ये जितना भी है ये फ्रीज हो जाए, तो हम यहाँ पे सीरियल नंबर ये दिया हुआ है ये फोर पे क्लिक करेंगे।
फोर पे क्लिक करने के बाद तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे फ्रीज पैन पे जाएंगे। फ्रीज पैन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे ये रो फर्स्ट वाली, ये सेकंड रो, ये थर्ड रो, ये फोर रो, ये फाइव, तो ये जो है ये फ्रीज हो चुकी है। इसके नीचे जो है ये अनफ्रीज है। ये देखो इसको जब हम स्क्रॉल करेंगे तो ये ऊपर वाली फ्रीज रहेंगी। ये देखो रो को स्क्रॉल कर रहे हैं तो ये ऊपर नीचे जा रही है, लेकिन ये ऊपर वाली जितनी भी रो है ये फ्रीज हो चुकी हैं। तो इस तरह से हम जितनी भी चाहें रो को फ्रीज कर सकते हैं। इसके बाद ये जो ऊपर वाली रो है इसको हमने फ्रीज किया हुआ है, इसको अनफ्रीज करेंगे तो वैसे ही यहाँ पे सीरियल नंबर फोर यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रीज पैन यहाँ पे जाएंगे और इसको अनफ्रीज पैन यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये सारा डेटा यहाँ पे अनफ्रीज हो चुका है। ये देखो ये डेटा ऊपर नीचे जा रहा है सारा। तो इस तरह से हम इसको अनफ्रीज कर सकते हैं। इसके बाद अगली जो कमांड है वो है Split कमांड। तो इसका यूज़ क्यों किया जाता है? सपोज करो हम ये डेटा फिक्स करके रखना चाहते हैं, ये वन टू थ्री ये सीरियल नंबर इनको फिक्स करके यहाँ पे रखना चाहते हैं। ये ऊपर वाली, ये देखो सीरियल नंबर फोर यहाँ पे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे Split कमांड पे जाएंगे। ये यहाँ, यहाँ पे फोर तो फोर नहीं है, यहाँ पे हम वन भी देख सकते हैं। ये देखो, ये देखो सिक्स सीरियल नंबर यहाँ पे क्लिक किया और इसको ये स्क्रॉल करेंगे। ये देखो ये वन यहाँ भी दिखाई दे रहा है, टू थ्री, इसके बाद ये नीचे स्क्रॉल करेंगे, ये देखो सारा डेटा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अगर हम इसको वापस वैसे ही रखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो एरो यहाँ पे बनाया, बनाने के बाद इसको ऊपर ले जाएंगे। ये देखो यहाँ पे ऊपर छोड़ा, छोड़ने के बाद ये देखो ये यहाँ पे उसी पोजीशन में आ जाएगा। इसके बाद अगला जो है hide. Hide का मतलब ये होता है अगर हमने ये hide करना है तो हम यहाँ पे hide पे क्लिक करेंगे। तो hide पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ से डेटा ये hide हो गया है। ये जो डेटा हमें दिखाई दे रहा है ये विंडो सेकंड का है। ये देखो यहाँ पे सब टोटल टू, ये सेकंड विंडो का डेटा है। अगर हम फर्स्ट वाले को दिखाना चाहते हैं तो ये देखो यहाँ पे unhide डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे सब टोटल वन जो हमने hide किया हुआ है ये यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो सब टोटल वन यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद ओके पे जब हम क्लिक करेंगे तो ये डेटा जो है unhide हो जाएगा, फिर से हमें दिखाई देगा। ये देखो ओके पे क्लिक किया तो ये हमें फिर से दिखाई देगा। तो इस तरह से हम डेटा को hide और unhide कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने window group के अंदर new window, arrange all, freeze pane, split, hide और unhide के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।